सियासत का हमारी जिन्दगी पर सैलाट के पानी की तरह बेगर अजाज़त दाखिल हो जाना एक बात है लेकिन इस सियासत में जिस तरह अब धीरे धीरे हमारे इमान और अकीदे को चबाना शुरू कर दिया ये हमें हरगिस कुबूल नहीं है अभी चंद रोज पहले 21 जुलाई को पच्छिम बंगाल के शहर कॉलकता के धरमतला विक्टोरिया हाउस के करीब उचो और बड़ा मंच सजाकर शहीद दिवस मनाया गया जिसमें इंसानी सहलाब उमड पड़ा पच्छिम बंगाल की मौजुदा हुकूमत यानि तिर्नमुल कॉंग्रेस ने इस मन्च पर जिस तरह आजान के कलमात को बिंगॉली गुलोकार नचिकता चकरवती ने मौस्की के साथ हम आहंग करके उसे तराना बनाने की सरकसी की उसने हमारे दिलों को चलनी चलनी कर दिया हैं और इससे भी ज्यादा दुख और अफसोस की बात तो ये है कि इस मन्च पर और मन्च के करीब सो काल्ड मुस्लिम लीडरान दो एमपी साथ मिनिश्टर ब्यालिस एमेले कौंसिलर पंचायत परधान मुंसपर्टी चेरमेन माइनुटी सेल के मैमबरान सब की चीखाजान के कलमात के बेहरमती की गई मगर किसी ने भी आवाज बुलंद करने की जूरत नहीं की क्यूंकि इन्हें डर है कि कहीं दीदी यानि मुक्हमंतरी मम्ताबैनेर जी कहीं नाराज ना हो जाएं और इनके सत्ते की कुरसी में आग ना लग जाएं इन्हें खुदा क ख़फ से ज्यादा दीदी का डर सता रहा है तभी तो तीन दिन गुजर जाने के बावजूद भी इन सो कॉल्ड मुस्लिम नेताओं की एक भी चीखाजान के कलमात की बेहरमती के खिलाफ सुनाई नहीं दी है इसी तो अब ये साबित होता है कि तराने पेश करने के दौरान ये तमाम मुस्लिम लिडरान बहरे हो गये थे या फिर अब ये सत्ते की कुर्सी कहीं भस्म ना हो जा इसलिए गूंगे बन गये हैं है तो इस बात पर भी है कि इस मंच पर टोपी दाड़ी वाले चंद ऐसे भी मुस्लिम लिडरान मौजूद थे जो बड़े-बड़े मुस मुसल्मानों की आबादी है ऐसे इस्टेट में आजान के कलमात की बेहरमती के खिलाफ कोई मुसल्मान खड़ा होने की जरुरत नहीं कर रहा है अफसोस तो इस बात पर भी है कि मुसल्मानों का सबसे कदीम अदारा खिलाफत कमेटी जो हर साल रेड रोड पर इदुल फित् बंदी के साथ अदा करवाती है इनके एक भी अराकीन के आजान के कलमात के इस बेहरमती के खिलाफ कोई मजहमती बयान नहीं सुना गया क्यूंकि इस रेड रोड पर नमाज की अदाईगी के बाद मुक्हेमंतरी मम्ताबैनर जी खुद विराजमान होती है अगर आवास अपना जमीर अपना अकीदा सब कुछ बेज दिया है पचिम बंगाल में इस तरह का तराना पहली बार मम्ताबैनर जी के स्टेज से पेश किया गया मुझे ये कहने में कोई कबाहट डर ये खौफ नहीं के आजान के कलमात के बेहरमती मम्ताबैनर जी की अजाज़त से की ग बंगाल के मुसल्मानों को दो टोक लफ़ों मम्ताबैनर जी से इस सवाल का जवाब लेना चाहिए कि आखिर आखिर आपने क्या समझ कर आजान के कलमे को म्यूजिक के साथ पेश करने की अजाज़त दी है बंगाल के मुसल्मानों को ये बात याद रखनी चाहिए कि हमारे स आमने इसलाम और इसकी तारीख हगोई का जो नमूना पेश करती है वो यही है कि हमें किसी भी जाबिर हुकमरा के सामने अपने हगोई के साथ दिवार के तरह खड़े हो जाना है हमने इसलामी जिन्दगी के तमाम आदतों को छोड़ दिया है हमने आजादी की जिन्दगी पर गुलामी की जिन्दगी को तरजी दे दी है और हमारे इसी कोताही के सबब दुनिया ने हमें कुचल कुचल कर खत्म करने की साजिश शुरू कर दी है इसके बावजूद भी शर्म हमको मगर नहीं आती अगर ये वीडियो पसंद आए तो उसे ज्यादा से ज्यादा शेयर करें लाइक करें फॉलो करें और कमेंट्स करना बिलकुल भी ना भूलें क्यूंकि आपका एक कमेंट्स मुझे होसला देगा लाइ सम्दाना लाइक कर दो लाइक करें लाइक करें लाइक करें लोलेंग्सMoment अल्ला हु अक्वर अल्ला हु अक्वर या देवी सर्व भूतेशु मात्री रूपेड संस्तिता नमस्तस्वै नमस्तस्वै नमो नमह अल्ला हु अक्वर या देवी सर्व भूतेशु मात्री रूपेड संस्तिता नमस्तस्वै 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 नमो नमह अल्ला हु अक्वर या देवी सर्व भूतेशु शक्ति रूपेड संस्तिता नमस्तस्वै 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 नमो नमह अल्ला हु अक्वर या देवी सर्व भूतेशु मात्री रूपेड संस्तिता नमस्तस्वै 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 नमो नमह अल्ला भूगुवा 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 अल्ला भूगुव